बार्दी किसान यूनियन के राज्टी प्रवक्ता राकेश टिकेट का कहना है कि जग तक की देश के ग्रह राज्जी मंतरी अजे मिश्रा का इस्तिफा और उनकी गिरफ्तारी नहीं होगी उनका ये आंदोलन ऐसे ही चलता रहेगा उन्होंने का कि राज्जी ग्रह मंतरी 120 वी के आरोपी है इसलिए उनकी गिरफ्तारी जरूर होनी चाहिए राकेश टिकेट में 18 अक्टूबर में होने वाले रेल लोको आंदोलन के विशी में जानकारी देती वे कहा कि 6 गंटे तक रेल लोको आंदोलन चलेगा लखिमपूर मोही किसानों की मौत के बाद सरकार से मौबजा और दूसरे समझोते पर बोलते वे कहा कि हम संगश से समधान की तरफ जाते हैं लेकिन सरकार समधान से संगश की तरफ उन्होंने का कि लखिमपूर में और संगश बढ़ सकता था लेकिन वो पहुँचे और उस साथ सो से अधिक किसानों की शहादत किसकी समय में हुई इसके लिए देश के प्रदान मंत्री पूरी तरह से जिम्मेदार है और कहा क्रिशी कानून वापसी नहीं तो घर वापसी नहीं दरसल राकेश्टिके दिल्ली से लखेंपूर जाते समय कुछ देर मुरदबाद के मुं तरह कि के लिए आपका जा रहा है जाएंगे लकाल जाएंगे लकी एक तरह पर करने वाले होंगे वह तो सब्सक्राइब एक एक की नहीं हुए उसका परेपारी परीफ्पार से को एवर si Πारफ है और और जब դक यह आंदोलन जारे रहे रेल में कहीं की जूट रहती अधिकारी को लेकर के अधिकारी की कोई स्पेशल ट्रेन आओगी तो भाई उसको बता देगी सरकार समधान से संगर्ष की तरफ आती है यही दूनम्ह फुरक है संगर्ष ही बढ़ रहा है ना सर लगतार संगर्ष हम समधान समधान चाहते हैं लखीमपूर खेड़ी में संगर्ष होर बढ़ सकता था समधान निकाल ला सरकार समधान से संगर्ष की तरफ जाती है उसको चुनाव लटता है उसकी जुममेदार भारत सरकार की है जब इत्यास लिखा जाएगा किस राजा का राज था उसमें लिखा जाएगा साठै साथ सो लोग्ग की साद्थ वी उसका जुम्मेदार देश का परधार बनती है जानून वापसी नहीं तो घर वापसी नहीं तो पहले रेल रोकों से पहले अर्दास का जो आज है वो कल है कल है उससे क्या कुछ पुछ मीटी कुछ फैसले लेने वाले तो कल सब लोग रहेंगे तो वहां पर फैसले लेगे तो आज़ वहां पर जो समझोता हुआ था वह वहां था वह पधान संयुक्त मोर्चा की तरफ से हुआ तरफ से